जी नमस्कार, Creators Super30 में आपका स्वागत है। सीक्वेंस सीरीज का लास्ट जो JEE मेन में प्रश्न पूछा है उस प्रश्न को हम करा देते हैं। कैसे बनाना है, बुक वाला कैसे बनाएगा या गूगल पर आप सर्च करेंगे तो कैसे बन-, मिलेगा और आपको यहाँ पर कैसे मिलेगा, ये दोनों में आपको अंतर यहाँ पर समझाते हैं। आप गूगल पर देखेंगे तो इसको दो ढंग से बनाता है, या तो वीएन मेथड से बनाएगा या अगर इसको हम लोग यहाँ पर देख लेगा कि ये डिफरेंस कितना है तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन से बनाएगा, N A N square plus B N plus C से। लेकिन आपको कैसे बनाना है, बहुत सिंपल सी तरीका यह हम आपको पेश करते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर 4 है, यहाँ 11 है, यहाँ 21 है, यहाँ 34 है और यहाँ 50 है। तो यहाँ पर 7, यहाँ 10, यहाँ 13 और यहाँ पर आपका 16 हो जाएगा। डिफरेंस देखेंगे तो यहाँ पर डिफरेंस 3 का है, यानी यह एपी पकड़ा गया। यानी यहाँ पर T N is equal to आपका हो जाएगा 4 और एन माइनस सेवन, यहाँ पर एन माइनस वन इंटू सेवन और अगला आपका डेटा हो जाएगा n minus one N minus two by two into three. अब इस टी एन को आप सॉल्व करेंगे तो फाइनल आपको आएगा, वह क्या आएगा ये आपको देखने की यहाँ पर जरूरत है। तो यहाँ पर आपको आ जाएगा ये एन स्क्वायर यानी three N square by two plus आपको आ जाएगा यहाँ पर फाइव एन बाई टू, यह टी एन आ जाएगा। जब इसको आप एस एन में करेंगे तो एस एन में आ जाएगा एन और एन प्लस वन और एन प्लस थ्री बाई टू आ जाएगा, यह एस एन में आ जाएगा। अब यहां पर क्वेश्चन आपको जो कह रहा है वह प्रश्न को आप सॉल्व कर दीजिए कि वन बाई सिक्सटी और एस ट्वेंटी नाइन कह रहा है, तो यहां उनतीस और उनतीस एक तीस और यहां पर बत्तीस बटे दो। अगला एस नाइन कह रहा है तो यहां नौ और एक दस और यह बारह बटे दो। अब इसको कैलकुलेशन करेंगे तो टू टू थ्री आएगा। तो आपको इस टाइप से मार्केट का किताब इसको वीएन मेथड से पढ़ाएगा या क्वाड्रेटिक इक्वेशन से ऐसे सोचेगा कि यहां पहला डिग्री में नहीं दूसरा भी मिल गया, तब यहां पर वो करेगा T N is equal to A N square plus B N plus C. अब ए बी सी यहां पर तुम्हारे पास आपका आपका हो गया। तो यहां पर आपको ए टी वन का वैल्यू फिर रखेगा तो यहां पर आपको आ जाएगा A plus B plus C बराबर, यहां पर हल करेगा तो जीरो, यहां पर आ गया चार। अगला टी टू का वैल्यू रखेगा तो यहां पर हो जाएगा four A two B plus C equal to eleven. और टी थ्री का वैल्यू रखेगा तो यहां पर तीन तिहाई नाइन ए और यहां पर थ्री बी और सी इजकल टू यहां पर ट्वेंटी वन। इससे ए बी सी का वैल्यू निकाल देगा और ए बी सी का वैल्यू निकालेगा तो ए बराबर थ्री बाई टू पाएगा, बी बराबर फाइव बाई टू और सी बराबर जीरो। ये लंबा तरीका है, या वी एन मेथड से भी निकालेंगे तो ये लंबा तरीका है। आपको इजी तरीका सीखना है जो आपको ये है, यानी कोई भी पोलिनोमियल्स की पहचान के लिए आपको यहां पर ये क्वेश्चन आराम से करने का है। अगले प्रश्न आपके पास जो है वह क्या है, यह थोड़ा सा आपको सोचना है और आपकी जवाब मिल जाएगा। यहां पर कह रहा है क्या कि सपोज ए वन, ए टू और two, A three, A four be and the arithmetic geometric progression. जैसे देखो जब तुम लोग पढ़ाई किया होगा, ऐसे हम लोग क्लास में एपी भी मानना सिखाते हैं, जीपी भी मानना सिखाते हैं और एचपी भी सिखाते हैं और साथ में एजीपी भी सिखाते हैं। आओ हम इसकी चर्चा करते हैं। अगर यहां पर टोटल पांच है, अगर इसको हम एपी में सोचते तो यहां पर ए होता, यहां ए माइनस डी और यहां पर ए माइनस टू डी और यहां A plus D I A plus two D, यह एपी में होता। और इसको हम जीपी में सोचते तो कैसे होता, यह भी जानने की जरूरत। तो जीपी में अगर यहां पर हम सोचते तो यहां ए होता, यहां ए आर, यहां ए आर स्क्वायर, यहां ए बटे आर और यहां ए बटे आर क्यू, ये हम सोच सकते थे। लेकिन दोनों को साथ में सोचना है। अगर साथ में सोचना है तो यहां पर लेकिन यह भी एक शर्त दिया हुआ है कि ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन टू है, सॉरी ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन का कॉमन रेशियो टू है। यानी अब जो हम सोचेगा वो ए माइनस टू डी और यहां पर चार A minus D by two A और ए प्लस डी का टू और ए प्लस टू डी का फोर।
अब इसको तुम जोड़ेगा तो जोड़ने के बाद जैसा कि दिया हुआ है 49 बाई टू, तो यहां पर तुम्हारा वैल्यू निकालने के लिए कह रहा है, यानी यहां पर उनचास बटे दो दिया हुआ है, यानी ए का वैल्यू कंफर्म है टू है, यानी इसको आप ऐड करते हैं तो यानी two minus two D by four, A minus D by two, यानी ए के जगह जहां जहां टू है, अगला यहां पर टू प्लस डी, यहां टू, यहां टू प्लस टू डी, यहां पर फोर, ये उनचास बटे दो है। अब तुम्हें क्या करना पड़ेगा कि डी का वैल्यू निकाल लेना पड़ेगा, और चार दो का एलसीएम इधर चार हो गया। अब यहां टू माइनस टू डी और यहां चार माइनस टू डी प्लस चार दूनी आठ और चार से हुआ आठ दूना सोलह और फिर आठ डी, चार दूनी आठ चौको बत्तीस और चार चौको सोलह दूना बत्तीस डी बराबर उनचास बटे दो। यह दो बार में कटा। अब यहां पर देखेंगे कि ये दो है, चार दो छह, आठ छह चौदह, सोलह, चौदह सोलह तीस, बत्तीस, बासठ। यहां टू डी टू डी चार डी, चार डी और आठ डी, यहां पर तो चार डी प्लस में बत्तीस छः छत्तीस डी और उनचास दूना नौ दूनी अठारह, चार दूनी आठ एक अंठानवे, यानी यहां पर छत्तीस D is equal to ninety eight minus sixty two, यानी ये हम घटाएंगे तो आठ में से छः गए, दो गया तो छः, यानी छत्तीस, यानी यहां पर डी के वैल्यू वन। अब डी की वैल्यू वन है और ए फोर का वैल्यू तुम्हें पूछना है, यानी ए वैल्यू पूछ रहा है यानी यहां पर a प्लस टू डी और फोर इंटू मल्टीप्लाई फोर हो जाएगा, यानी टू आई ए वाला टू आई ए वाला, यानी चार चौको सोलह। तो आपको आराम से बनाना है, आपको परेशानी नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप Creators Super 30 channel के साथ आप जुड़े हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, चाहे वो मेन की बात करें, एडवांस की बात करें। एडवांस में भी न्यू तरीका से हम लाए हैं, शॉर्ट वीडियो का आप देख सकते हैं कि आपको वहां पर एक पैटर्न भी सिखा दिया गया है कि एक क्वेश्चन आप कैसे अपने ढंग से कर सकते हैं, उस क्वेश्चन को क्रिएट कैसे कर सकते हैं। ये 2024 का अभी हमने चार प्रश्न को डाला है, उस टाइप से डाला है। अब यहां पर ये क्वेश्चन को देखिए, यहां पर let x one x two A x hundred तक अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है और एक्स वन का वैल्यू टू दिया हुआ है और यहां पर मीन इक्वल है 200। वाई वन का आई से इंडिकेट किया गया है और वाई वन वाई टू ये वाई हंड्रेड तक गया है, तो इसका मीन निकालना है। यहां पर देखिए एक्स वन की वैल्यू आपका टू है और अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में गया है और उसका मीन 200 है, ये भी बात आपका क्लियर है। और लूप जो है 100 तक गया है, तो आराम से इसको निकाला जा सकता है। अगले प्रश्न के करीब में आप देखेंगे तो यहां पर आपका काफी इजी प्रश्न है, आपको कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं। यहां पर प्रश्न में ही आंसर आपका छिपा हुआ है और यहां पर प्रश्न को आराम से आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप देखेंगे कि पांच से दोनों तरफ डिवाइड कर दें तो आपका एक तरीका दिख जाएगा। तो अब दिख गया होगा एस बाई फाइव, यहां एक सौ नौ बटे पांच है, एक सौ आठ बटे पांच है, ये है। अब यहां पर एक आपको दिख गया है, अगर अगला बार घटाएंगे तो एक बटे पांच, एक बटे पांच का जीपी, जीपी का आ जाएगा इंफिनिटिव का। और यहां पर देखिए कि मैक्सिमम गया है आपका 108, 108 का आधा करेंगे तो चौवन हो जाएगा, यानी इसकी वैल्यू आपको आराम से निकल जाएगा, आराम से निकल जाएगा। अब इसी ढंग से अगले प्रश्न को अभी आप देखेंगे तो यह देखो, ये क्वेश्चन थोड़ा सा है, यहां पर तुम्हारा ये टेक्निकल क्वेश्चन है और ए एम जी एम के साथ जोड़ दिया है। ए बी सी डी अब पॉजिटिव रियल नंबर है, सच that A B C D ग्यारह है। यहां पर A plus B plus C plus D यह ग्यारह है। इफ द मैक्सिमम वैल्यू यहां पर ए के पावर फाइव, बी के पावर थ्री, सी के पावर टू, सैंतीस सौ पचास बीटा है, अब देखो इसको कलम नहीं लगाना है, अगर कलम लगा दिया इसे मार्केट का बुक देखेगा, हम अभी अब गूगल पर देखा भी था कि लोगों का सोल्यूशन क्या है, तो लोगों का सोल्यूशन काफी लंबा चौड़ा है, इसमें दिमाग ही नहीं लगाना था। अरे ए के पावर यहां पर पांच है, यानी पांच के पावर पांच है, यहां तीन के पावर तीन है और दो के पावर दो है, एक के पावर ए, ये मैक्सिमम वैल्यू ये होगा, ये मैं कहने की जरूरत नहीं है। और यहां का वैल्यू आपका यहां दिया हुआ है सैंतीस पचास आई इंटू बीटा। अब बीटा का वैल्यू निकालना है, अब सैंतीस पचास को तो फैक्टर कर दो, तो यहां पर सैंतीस पचास को तो फैक्टर करेगा, यानी तो यहां पर दो से पहले कटने वाला है, तो अठारह दूनी छत्तीस हो गया, और यहां सात और यहां अठारह पचहत्तर आया। अब यहां पर तुम्हारा फिर से हम तीन से भागा देंगे तो यह हो गया छः तिरी अठारह, ये पच्चीस आ जाएगा। अब छः से पच्चीस हो गया। अब यहां पर फिर छः दूनी बारह नहीं तीन, यहां पर कटेगा पांच से, तो पांच से कटा एक सौ पच्चीस और फिर पांच से कटा पच्चीस, और यहां पर ए, ये देखो पांच वाला फुलफिल में एक कमी है, क्योंकि यहां पर पांच है और एक कमी है, यानी बीटा का वैल्यू में पांच का पावर एक हिस्सा होगा। तीन वाला में कितना है, तीन वाला में दो कमी है, तो तीन के पावर दो हो जाएगा, और दो वाला में एक कमी है, इसकी मल्टीप्लाई कर दिया, आपको आंसर हो गया, यानी आपका हो गया आंसर दो, आया नौ दूनी अठारह पचे नब्बे, नब्बे कहाँ है ऑप्शन में हो गया। अब इसी को जो है मार्केट का किताब काफी लंबा चौड़ा करके बताएगा, एएमजीएम का कंसेप्ट लगाएगा, लगाने दीजिए, कोई तरह का दिक्कत नहीं होगा आपको। विदाउट फॉर्मूला आपको चाहे JEE मेन की बात करें, एडवांस की बात करें, आपको सॉल्व करना है। देखिए आपको हमने सॉल्व करके दिखाया। अब यहां पर हम लोग बात करते हैं, तो यह इस टाइप के अभी क्वेश्चन हमने करवाया है। एस मान लेंगे, दोनों तरफ के से डिवाइड कर देंगे, ओ टेन इसका सम दिया हुआ है, तो आपका ये क्वेश्चन भी बहुत इजी ढंग से आपको बन जाएगा। इसमें किसी भी स्टूडेंट को कोई भी तकलीफ होने वाला नहीं है। इधर आ जाएगा नाइन, यहाँ हो जाएगा फोर बाई के और एट बाई के स्क्वायर, यहाँ पर थर्टीन, यहाँ पर के क्यू, और यहाँ पर नाइनटीन है, और के के पावर फोर है, के से दोनों तरफ डिवाइड करके आराम से कर सकते हैं। तो यहां पर यह हुआ, आपको आज हमने सीक्वेंस सीरीज को समाप्त कर दिया है, लेकिन आपको हम शॉर्ट वीडियो लेकर के आईआईटी एडवांस में जो भी प्रश्न पूछे हैं या JEE में जो भी प्रश्न पूछे हैं, सभी क्वेश्चन को हम सॉल्यूशन लाइन बाय लाइन देंगे, इसलिए इस पर आप जुड़े हुए रहिएगा। अब हमारा पार्ट 15 तक इसका कंप्लीट हो गया। सीक्वेंस सीरीज को मैंने 10-10 मिनट का जो वीडियो है 15 गो पार्ट में हमने डाला। और इसकी अगर पूर्ण रूप से आप जानकारी करना चाहते हैं तो आप हमारे जो है Sardarpatelsuper30 ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। वहां पर क्लास काउंसलिंग टेस्ट का है, यानी 50 मिनट का हमारा क्लास है, 40 मिनट का काउंसलिंग है और 30 मिनट का टेस्ट है आपका। वहां पर क्लास काउंसलिंग टेस्ट आप करेंगे तो सीक्वेंस सीरीज का बहुत बेहतर ढंग से आपका चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए।